दोस्तों, रोज़ की तरह Anand Lekhni Vlogs में सबका हार्दिक स्वागत है। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ। दोस्तों, बड़ों को मेरा नमस्कार, छोटों को मेरा आशीर्वाद। मैं ठीक हूँ, आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का पंचांग दोस्तों, आज 20 अप्रैल माह के चैत्र शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि शनिवार का दिन। द्वादशी तिथि शनिवार रात की दस बज के बयालीस मिनट तक रहेगी और आज ही दोस्तों दो बजकर सैंतालीस मिनट तक ध्रुव योग का संयोग रहेगा। और शुभ मुहूर्त की अगर बात करें, अभिजीत मुहूर्त दोस्तों आज बारह बज के बारह बज बारह बजे से बारह बज के इक्यावन मिनट तक और अमृतकाल छः बज के पचास मिनट से आठ बज के अड़तीस मिनट तक और ब्रह्मयोग चार बज के अट्ठाईस मिनट से पाँच बजे तक। आज ही दोस्तों ध्रुव योग के साथ ही आज दोस्तों उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का शुभारंभ हो जाएगा। और राहु काल की बात करें तो आठ बज के तैंतालीस मिनट से दस बज के बीस मिनट तक हम किसी प्रकार के शुभ और मंगल कार्यों को करने से परहेज करेंगे। और सूर्योदय आज दोस्तों छः बज के पाँच मिनट से सूर्यास्त छः बज के पैंतालीस मिनट तक। इस प्रकार आज के सूक्ष्म पंचांग का विवरण है दोस्तों। जैसे कि हम जानते हैं दोस्तों, आज शनिवार का दिन जो है शनिदेव को समर्पित होता है और यह उग्र ग्रह होता है दोस्तों। और इसको प्रिय न्याय देवता, न्यायप्रिय देवता के रूप में भी हम मानते हैं, कहा जाता है। और गरीबों को, बुजुर्गों के साथ नेक व्यवहार के साथ हमेशा अच्छा बर्ताव करने और गलतियों को न करने के भाव मंगल यानी शनिदेव पर होता है। और शनिवार को भगवान शिव और हनुमान जी व शनिदेव की उपासना विधि विधान से साथ करने से शुभ कार्य माना जाता है। दोस्तों, शनि हमको मंगल कामनाओं को करने के लिए प्रेरित करता है और कर्म फलों का दाता है।
परिश्रमेण ही सिद्धंति कार्याणि न मनोरथे, नहीं सुप्तस्य शिरसि बने मृग। परिश्रम करना मानव जीवन का कर्तव्य है। कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन। कर्म में आसक्त रहना हमारे भाव हैं, कर्म का फल परमात्मा के अधीन। शनिदेव जो है कर्म फलों के दाता माने जाते हैं और हनुमान जी जो है शनिदेव के प्रिय हैं। हमारे शास्त्रों की और अनेक प्रकार के ज्योतिष विद्या और शास्त्रों में इस प्रकार की मर्यादा कही गई है दोस्तों। हनुमान जी और शनिदेव कलयुग के अवतारी देवता माने जाते हैं। न्याय और अन्याय के बीच में अनेक प्रकार के संकटों को हरने वाले और किसी प्रकार का गलत कार्य करने से हमें हमारे जीवन में अनेक प्रकार से शनिदेव हमें दंड देते हैं। वह हमको प्रत्यक्ष रूप में प्राप्त नहीं मालूम होता है, लेकिन परोक्ष रूप में हमको उन दंडों का भागी बनना पड़ता है। इसीलिए शनिदेव ने हनुमान जी का को अपने सानिध्य में हमेशा रखने के विचार किए और शनिवार को दोस्तों हनुमान चालीसा, जिसमें चालीस चौपाइयाँ हैं, उनका अध्ययन करना चाहिए। और अगर विधि विधान के साथ शनि की उपासना की जाए तो पीपल के पेड़ की परिक्रमा करके शनिदेव के दीपक जला के शनि में तेल चढ़ाने, सरसों के तेल चढ़ाने का विधान है। और शनिदेव का वास जो है पीपल के पेड़ पर माना गया है। शनि न्याय देवता के रूप में माने गए हैं। गरीब हैं, बुजुर्ग हैं, असहाय हैं, दीनहीन हैं, जो भी इस प्रकार के लोगों हैं लोग हैं, उनको दान पुण्य करना और उनको भोजन खिलाना, गरीबों के कष्टों को दूर करना, निवारण करना और काले कपड़े और तिल का दान करना और शनि को जो है सरसों के तेल का दान करना बहुत ही लाभकारी माना गया है। अनेक लोग दोस्तों जो साधक होते हैं वह शनि देवता की विधि विधान के साथ, जिसके जीवन में शनि गलत जगह पर, जातक के जीवन में अगर शनि गलत को प्रभाव में बैठे रहते हैं तो शनि अनेक प्रकार से हमारे मस्तिष्क को भ्रमित कर देते हैं, हमको विचलित कर सकते हैं, हमें गलत रास्ते का अनुसरण कराते हैं। शनिदेव की उपासना करने से सबसे पहले हमें अपने मनोभावों को और कर्म फलों की तरफ ध्यान देना चाहिए। असहाय हैं, दीन दयाल हैं, उनकी सेवा शुश्रूषा करना चाहिए। और शास्त्रों की मर्यादा भी यही कहती है दोस्तों, शनिदेव सूर्यपुत्र व माता छाया के पुत्र कहलाते थे। और शास्त्रों में दोस्तों, यही उन्हें क्रूर ग्रह के रूप में भी माना जाता है और उनकी पत्नी के श्राप के कारण उनको क्रूर बना दिया गया। और शनिदेव जो है कृष्ण के भक्त थे और कौवा उनकी सवारी थी। शनिदेव कृष्ण भक्त पौराणिक मान्यता और बचपन से ही श्री कृष्ण के अनन्य भक्त के रूप में उनका अनेक जगह प्रसंग है। शनिदेव काला वस्त्र और सरसों के तेल का और उड़द की दाल का भोग शनिदेव को लगाना चाहिए। जैसे कि मैंने बताया, पीपल के पेड़ में पूजा उपासना करना शनि देव का वास माना जाता है। अनेक प्रकार के हमारे जो शनि दो, दोष हैं उनका हमें निवारण, हमारा हमको उससे छुटकारा मिलता है। और दोस्तों, इस दिन कोयला है, नमक है, चमड़ा है, जूता है और काले तिल हैं, उड़द है, झाड़ू है, लकड़ी और लोहा, इस टाइप की चीज़ें खरीदना परहेज करना चाहिए, वर्जित करना चाहिए। पूर्व व ईशान दिशा की ओर दिशाशूल माना गया है शनिवार के दिन। शनिवार के दिन दोस्तों दीनहीनों को, जो गरीब हैं उनको खिचड़ी खिलाना चाहिए और ख़ुद भी जो साधक होते हैं, उपासना करते हैं, तो खिचड़ी का सेवन करिए तो आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा का हरण होके सकारात्मक ऊर्जा का सृजन होगा। ऐसा हमारे शास्त्रों में अनेक जगह इस प्रकार के प्रसंग हैं। दोस्तों, हमारे अंतःकरण में अगर श्रद्धा है, श्रद्धा से ही, श्रद्धा के भावों से ही हम अपने जीवन को चरितार्थ करते हैं। परमात्मा पर हमारा श्रद्धा होता है, कोई भी देवी देवता है, अगर उनको सच्चे मन से हम श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं तो भगवान जब समुद्र मंथन किया हुआ था दोस्तों, उस समय शनि देवता न्याय के रूप में देवताओं के सामने प्रकट हुए, इसीलिए शनि को न्याय देवता कहा जाता है। और किसी भी जातक को अपनी तरक्की करने के लिए, उत्थान के लिए, गरीबों का, दीनहीनों का, प्राणियों का, जो काले रंग के प्राणी होते हैं उनको उनकी सेवा शुश्रूषा करनी चाहिए। और जो तो दोस्तों हमारे जीवन में मंगल कामनाओं की पूर्ति के लिए परिश्रम और फलों के दाता शनि देव माने गए हैं। इस का विधान हमारे शास्त्रों में है। तो आस्था अगर हमारे चिंतन में होती है तो हमें कहीं से भी हमारे जीवन में दोस्तों शनि की साढ़े साती प्रत्येक जातक के जीवन में तीन बार आती है। उस साढ़े साती के दौरान हमारे कर्म फलों के अनुसार अनेक विधि विधान से हम गलत जो भाव जीवन में आते हैं, ग्रहों की चाल अगर गलत होती है तो उसको सकारात्मक करने के लिए शनि की उपासना करते हैं। ओम शम शनिश्चराय नमः। शनिदेव का यही मंत्र भी है दोस्तों। ओम शम शनिश्चराय नमः का मंत्र शनिदेव के दिन शनिवार को बोला जाता है और इस मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। और शनिदेव दोस्तों सामाजिक है, राजनीतिक है, सांस्कृतिक है और आध्यात्मिक और प्रशासनिक विद्या है, व्यापार आदि में हमको ऊंचाई तक पहुंचा सकते हैं। इस प्रकार के भाव शनिदेव की पूजा पाठ और उनकी उपासना से लोगों के जीवन में अनेक प्रकार के शुभ भावों की प्राप्ति हुई है, आयु में वृद्धि हुई है, आयु की वृद्धि की कामना की जाती है। कलयुग के साक्षात भगवान न्यायप्रिय और गरीबों की, दीन दुखियों की, संतों की रक्षा करने की कृपा और जो भक्त होते हैं उनको न्याय दिलाने में शनिदेव का महत्वपूर्ण योगदान है। कर्मों के हिसाब से हमको फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस दिन काल भैरव की पूजा ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः का 108 बार हम अगर जब ध्यान करते हैं तो हमारे जीवन में सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है और हमारा जीवन अनेक प्रकार से जो विचलन हमारे अंतःकरण में आता है, शनि अनेक प्रकार के रोग, दोष, शोक जो है हमारे जीवन से समाप्त होते हैं। रामचरित मानस का दोस्तों ये तो था पंचांग का, आज के सूक्ष्म पंचांग का शनि देव की आराधना करने से हमको क्या कार्य करने चाहिए, सूक्ष्म रूप में मैंने जो बताया। किष्किंधा कांड का प्रसंग चल रहा है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी वन में प्रवेश कर रहे हैं और वन में उनको अनेक प्रकार के इस प्रकार के रचनाएं मिल रही हैं, इस प्रकार की आभा मंडल उनको व्यथित कर रहा है और जो वन के अनेक प्रकार के सौंदर्य का सुंदर वर्णन वह कर रहे हैं। तो ऋषिमुख पर्वत पर जो है वह आसीन हैं, वहाँ पर लक्ष्मण से अपने मन की अपने मन की विरह गाथा का वर्णन कर रहे हैं। दोस्तों, यद्यपि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान जी राम राम जी की लीला है, वह माया मोह लोभ मोह क्रोध से हमेशा मुक्त रहे, लेकिन मानवीय जीवन में रामचरितमानस के माध्यम से मानव जीवन में किस प्रकार से माया मोह का संचार होता है और उस माया मोह अज्ञान रूपी अंधकार के माया मोह के जंजाल से हम किस प्रकार इस संसार कैसे अंतःकरण में माया मोह पैदा होती है, ऐसे भावों को वह अपने चरित्र में उजागर करके लोक कल्याण लोक कल्याण के लिए ऐसे भावों की लीला का वर्णन कर रहे हैं। तो दोस्तों, तब जब वह कहते हैं वर्षा विगत शरद ऋतु आई, देखूं लक्ष्मण परम सुहाई। तो वर्षा ऋतु जब चली जाती है, शरद ऋतु आती है, उसी प्रकार मानव जीवन में अज्ञान रूपी अंधकार से जब ज्ञान रूपी प्रकाश का संचार होता है तो हमारा मन परिवर्तित होता है। हम जिस कार्य को करने की सोचते हैं उस कार्य में ध्यान लगाते हैं, तल्लीन होते हैं, कभी दुखी होते हैं, कभी खुश होते हैं। तो अनेक प्रकार के भाव, प्राकृतिक प्रकृति हमको दोस्तों अनेक प्रकार के सुख दुखों के भावों का संचार कराती है। पेड़ हैं, जब अपने पत्तों से रहित हो जाते हैं तब वह दुखी जैसे दिखते हैं और जब उनमें नए पत्ते आते हैं तब उनको सुख की अनुभूति होती है। इसी प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी प्रकृति की छटा का, जो सौंदर्य का, जो स्वभाव का वर्णन किया है, वह मानव चेतन को प्राकृतिक जीवन में जीवन यापन करने के लिए अपने भावों को बड़े ही सौंदर्य और प्रासंगिक ढंग से तुलसीदास ने रामचंद्र के आदर्शों के भावों का संचार किया है। तो दोस्तों, कल के प्रसंग में था कि रस रस सूख शरीर सब पानी, रस रस सूख शरीर सर पानी, ममता त्याग करें जिमें ज्ञानी, जान शरद ऋतु खंजन आई, पाए समय जिम सुकृत सुहाई। तब वो कहते हैं कि नदी और तालाबों का जल जो है धीरे धीरे सूख रहा है। कब? जब वर्षा ऋतु के बाद शरद ऋतु का आगमन होता है। और जैसे ज्ञानी लोग जो हैं, विवेकी लोग जो हैं, महान लोग जो हैं, मनीषी लोग जो हैं, प्रबुद्ध लोग जो हैं, पुरुष ममता का त्याग करते हैं।
माया, मोह, लोभ, क्रोध, मोह और ममता का हमेशा के लिए तृप्ति कर उसका, उसको त्याग करते हैं और शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आ गए, यानी जैसे समय पाकर सुंदर सुंदरता का आभास वातावरण में हो जाता है और पुण्य हमारे प्रकट हो जाते हैं। ऐसा आभास उनके अंतःकरण में हो रहा है। प्राकृतिक सौंदर्य का तुलसीदास ने बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। तब वह आगे करते हैं दोस्तों, पंक नरेन सो असी धरणी। कल के ही प्रसंग में था दोस्तों कि पंक नरेन सोह असी धरणी, नीति निपुण नृप कै जन करनी, नीति निपुण नृप कै जस करनी, जल संकोच विकल भई मीना, जल संकोच विकल भई मीना, अवध अवध कुटुंबी जिमि धनहीना। जिस प्रकार धनहीन लोग हैं, यानी पंक न रेणु सोह असी धरनी, धरती पर न कीचड़ है न धूल है, इससे धरती जो है निर्मल हो गई। वर्षा ऋतु जब आती है तो धरती में कीचड़ हो जाता है, अपवित्र हो जाती है, चारों तरफ मैला कुचला हो जाता है। तो निर्मलता शरद ऋतु के आने पर उनको उसका आभास हो रहा है। उसका वर्णन वह करते हैं कि ऐसा ऐसी शोभा का वर्णन उन्होंने किया है कि नीति निपुण राजा की, नीति में निपुण जो राजा है उस टाइप का जैसा, उस वैसे राज का जैसा आभास हो रहा है। और जल संकोच विकल भई मीना, मीना ने मछली, मछली जो है जल के कम हो जाने से मछलियाँ व्याकुल हो रही हैं। अबुध कुटुंबी जिमि धनहीना, वह ऐसा लग रहा है जैसे मूर्ख जो विवेक शून्य लोग होते हैं, जिनको ज्ञान और बुद्धि का अभाव होता है, वह विवेक शून्यता में चले जाते हैं। तो कुटुंबी जो गृहस्थ लोग हैं, धन के बिना व्याकुल होता है। जिस प्रकार गृहस्थी, गृहस्थ जीवन के लिए बिना धन के दोस्तों गृहस्थ जीवन नहीं चल सकता है। गृहस्थाश्रम में आने के लिए संन्यास तो ऐसा जीवन है दोस्तों कि उसमें किसी प्रकार की चाहत नहीं होती है। हमको आज खाना मिल गया, आज हमने खा लिया, कल की हम चिंता नहीं करते हैं, उसको संन्यासी कहते हैं, वैराग्य होता है। तो कल को हमको, लेकिन जो गृहस्थ जीवन होता है जो सांसारिक माया मोह में लिप्त रहता है और सांसारिक रचना के लिए गृहस्थाश्रम भी एक अहम भूमिका है मानव जीवन की दोस्तों। इसलिए गृहस्थ जीवन को सजो कर रखने के लिए हमको किस प्रकार के प्रयास करने चाहिए, उसका वर्णन भी जो है रामचरितमानस में यथार्थ रूप में तुलसीदास ने वर्णन किया है। तो जैसे कोई यानी गृहस्थ जीवन में यापन कर रहा है और वह धन के अभाव में व्याकुलता का एहसास कर रहा है, उस प्रकार का वातावरण वर्षा ऋतु के बाद जब शरद ऋतु आती है ऐसा हो गया। तो चले हरषि तज नगर नृपो तापस बनिक भिखारी, जिमि हरि भगति पाई समो तजि आसमी चार। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी समझाते हैं कि शरद ऋतु पाकर जो नगर नृप तापस बनिक भिखारी, यानी राजा है, नृप है, तपस्वी है और व्यापारी है और भिखारी है, वह क्रमशः विजय तप व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले जाते हैं। वैसे ही श्री हरि की भक्ति पाकर, परमात्मा की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी समूह को त्याग देते हैं। तो गृहस्थाश्रम भी उन आश्रम में एक है दोस्तों, संन्यास है वो भी एक है। तो इस प्रकार से जो चारों आश्रम में गृहस्थाश्रम होता है उसमें इस प्रकार का भाव उनको प्रतीत हो रहा है। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिमि हरि शरण ने एक हूँ बाधा, फूले कमल सोह सर कैसा, निर्गुण ब्रह्म सगुण भई जैसे। ऐसा लग रहा है कि निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म में ब्रह्म में परिवर्तित हो गए। यानी जो सुखी मीन जे नीर अगाधा, कल के ही प्रसंग में है दोस्तों, जो जो मछलियाँ अथाह अपर्याप्त जल होने पर सुख का अनुभव करती है। जब सागर में अथाह जल होता है, नदी में अथाह जल होता है, तो मछलियों को आनंद की अनुभूति होती है। दोस्तों, जो जस कर रही तस फल पावा, मछली को उसी में आनंद आता है। मानव जीवन उससे अलग है। तो हमको अगर जीवन भर पानी में डाल दिया जाएगा तो हम जीवित नहीं कर सकते। लेकिन मछली को परमात्मा ने इस प्रकार का शरीर दिया कि वह बिना पानी के जो है उसका जीवन निरर्थक है। तो जो मछलियाँ अथाह जल में रहने में अपार सुख का अनुभव करती है, श्री हरि के शरण में चले जाने पर वही सुख जो है जो गृहस्थ आश्रम में लोग होते हैं उनको प्राप्त हो जाती है। और कमलों के फूलने से तालाब की जिस प्रकार से शोभा बढ़ती है, उसी प्रकार से निर्गुण ब्रह्म को मानने वाले सगुण ब्रह्म की अगर उपासना होती है तो उसमें परिवर्तित हो जाता है, उसमें साकार रूप के साक्षात दर्शन होने लगते हैं। इस प्रकार दोस्तों भौरे अनुपम शब्द करते हुए गूंज रहे हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी कहते हैं, पक्षियों के नाना प्रकार के सुंदर शब्द हो रहे हैं, प्रकृति की आभा में परिवर्तन हो रहा है। रात देखकर चकुई के मन में वैसे ही दुख हो रहा है जैसे दूसरों की संपत्ति देखकर दुष्ट लोग जलते हैं। इस प्रकार जो पपिया है और उसको भी बड़ी प्यास लगी हुई है क्योंकि वर्षा काल चला गया है। शंकर जी का द्रोही सुख नहीं पाता, सुख के लिए झीकता रहता है। अर्थात शरद ऋतु के तप पे रात को, रात के समय चंद्रमा को वह हर लेता है और संतों के दर्शन में, दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। जो सत्संग सत्संग सत सत्संग में जाते हैं, संतों के दर्शन करते हैं, संतों के सानिध्य में रहते हैं, परमात्मा के अधीन में रहते हैं, तो उनके अनेक प्रकार के जो पाप हैं वह अहिल्या थी, कैसे कैसे राक्षस थे, उनका दोस्तों उन्होंने परमात्मा के हाथ से मृत्यु प्राप्त कर हमेशा के लिए मोक्ष की प्राप्ति की। तो भूमि में इस इस भूमि में वर्षा ऋतु की शुभारंभ और वर्षा ऋतु के जाने के बाद जब शरद ऋतु का शुभारंभ होता है तो पृथ्वी पर जीव जीव भर जाते हैं और शरद ऋतु को पाकर वैसे ही वह नष्ट हो जाते हैं। वर्षा ऋतु में अनेक प्रकार के प्राणी पैदा होते हैं, मेढक पैदा होते हैं, अनेक प्रकार के छोटे छोटे प्राणियों पैदा होते हैं। लेकिन जो जो अल्पकालिक होते हैं, जिनको बुद्धि की कमी होती है, जो परमात्मा के अधीन, परमात्मा की भक्ति में लीन नहीं रहते हैं, परमात्मा पर आस्था प्रकट नहीं करते हैं, तो वह उनका समूह ही खत्म हो जाता है, नष्ट हो जाता है, क्षणिक जीवन रहता है। इसलिए दोस्तों अनेक प्रकार के जीवन में लिप्त रहना, भाव बंधों में रहना और दुष्टता, गलत भावों का संचार से हमारे जीवन में हमारा जीवन क्षणिक रहता है। तो सदगुरु के अगर शरद ऋतु सदगुरु को हमको प्राप्ति हो जाती है तो भ्रम के जो हमारे अंतःकरण में जो अनेक प्रकार के भ्रम हैं, जाल हैं, संशय हैं, भ्रम, और हम अनेक मार्गों को भ्रमित हो जाते हैं, किस दिशा में हमको जाना चाहिए, किस दिशा में हमको नहीं जाना चाहिए, इस प्रकार के भावों को जो है हम हाँ, हमारे अंतःकरण से हमेशा के लिए समाप्त हो जाते हैं। इस प्रकार के भाव कल के प्रसंग में मर्यादा तुलसीदास जी ने रामचंद्र के में दोस्तों जब प्रेम रस की उत्पत्ति हो जाती है, हमारे अंतःकरण में प्रेम रस जागृत हो जाता है परमात्मा के प्रति। जब वर्षा ऋतु के बाद जब शरद ऋतु आती है तो हम प्रेम रस हमारे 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 अंतःकरण में हर प्राणी में प्रेम रस का संचार हो जाता है। तो यह संसार दोस्तों हम जानते हैं मोह का सागर है और जिससे पार पाना अति दुष्कर है। बिरला ही आदमी इसको पार पा सकता है। कोई सौभाग्य वाली सौभाग्यशाली हो इसे पार पा पा सकता है, नहीं तो यहाँ सब कोई कितना पैसे वाला हो, बल वाला हो, धन धान्य से पूर्ण हो, वो भी किसी न किसी रास्ते से अवश्य दुखी रहता है। दोस्तों सुखी संसार में परमात्मा ने इस प्रकार का भाव बनाए हैं, वास्तविक सुख की अनुभूति कोई नहीं कर सकता है। तो अब वो सुख की प्राप्ति जो है हमको कहाँ मिलती है? केवल परमात्मा के भजन में मिलती है, भक्ति में मिलती है, भाव में मिलती है। अन्यथा सब इसमें डूबते रहते हैं और जीवन अर्थ चला जाता है। जीवन का जीवन आज गया कल गया, ऐसे ही हमारा जीवन जब तक हमको जीना है हमारा जीवन ऐसे ही चला जाता है। मनुष्य इसमें डूबता है क्योंकि इसके ऊपर इतना भार बढ़ता जाता है जो तैर कर पार नहीं हो कर सकता है। कोई भी नाव उसके लिए नहीं बनी है कि वह तैर करके पार हो जाए। तो स्वार्थों का और अज्ञान का के कारण हम संसार रूपी मोहमाया के जाल में फंसे रहते हैं। तो मनुष्य समझ नहीं पाता कि जिन चीज़ों से मोह उसके अंतःकरण में व्याप्त होता है और मन में उनका ऐसे भाव पनप रहे हैं, तो वे अंततः उनके दुख का कारण बन रहे हैं। जितना हम अपने मन में अनेक चीज़ों को सोचेंगे उतना हमारा वह दुख का कारण बनेगा। अपने प्रति, अपने परिवार के प्रति, परिचितों के प्रति, वस्तुओं और शक्ति के प्रति आकर्षण प्रेम की परिभाषा में नहीं आता है। दोस्तों, त्वरित सुख इनसे भले ही प्राप्त हो जाए, क्षणिक सुख हमको प्राप्त हो सकता है, हमको अपार संपत्ति मिल जाती है, हम महत्वाकांक्षा में डूबते हैं, सुंदर घर मिल जाता है, बड़े बड़े सुंदर अनेक प्रकार के जो सांसारिक मोह माया के साधन हैं उनको हम कर देते हैं। अंततोगत्वा उसका परिणाम क्या है? कुछ भी नहीं। जैसे आए वैसे जाए। जिस दोस्तों, जिसको जितनी आवश्यकताएं हमारे जीवन में आती हैं वो आवश्यकताएं हमको मृत्यु के समय उतना ही सताती भी हैं।
हमारे पास जितनी धन दौलत होगी, जितनी संपत्ति होगी, अथा होगा, तो मृत्यु से पहले हमको वह लगातार सताना शुरू करेगी और आधा जीवन हमारा जो हम दो दिन और जिएंगे तो एक दिन दो दिन पहले हम चले जाएंगे, ये निश्चित है। क्योंकि उसके अंतःकरण में अनेक प्रकार के भारों से लदा हुआ है। तो त्वरित सुख इनसे पहले ही प्राप्त हो, क्षणिक सुख इससे मिल सकता है, पर एक ऐसे सुख से अनेक दुख उत्पन्न प्राप्त हो जाते हैं। ऐसे एक सुख से अनेक दुख संपन्न होते हैं। मनुष्य दूसरे सुखों की ओर भागता है, एक सुख मिल गया फिर दूसरे, दूसरे सुख मिल गया तीसरे सुख। तो सुखों का कोई आनंद और आवश्यकताएं हैं, महत्वाकांक्षाएं हैं, सुख की प्राप्ति के लिए मनुष्य कभी भी तृप्त नहीं होता है। कल मेरे ब्लॉग के माध्यम में दोस्तों तृप्ति और अतृप्ति, क्लेश और अक्लेश के बारे में मैंने अपने भाव व्यक्त किए थे, वही प्रसंग आज भी है। तो जो मनुष्य को जितना हम इसका इसका इसके पीछे भागते रहेंगे उतना हम थकते रहेंगे, हमारा अंतःकरण थकता रहेगा। तो आकर्षण और प्रेम में अंतर समझना चाहिए। आकर्षण अस्थायी और आधारहीन होता है, प्रेम एक स्थिर और निरंतर भाव है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के जीवन में प्रेम के भाव संचित थे। हर एक आत्मा को हर एक प्राणों से वो प्रेम करते थे। उनमें किसी प्रकार के धर्म जाति का भाव नहीं थे। ये तो मानव ने अपने हित के लिए इस प्रकार के धर्म जाति में आदमी को परिवर्तित किया। मानवता उनके अंतःकरण में विराजमान थी। तो दोस्तों, जो मन में उपजता है और उसके प्रति ही वह होता है, तो हमें दिखाई नहीं देता है, प्रत्यक्ष रूप में वह नहीं दिखा देता है, लेकिन परोक्ष रूप में वह हमारे सामने घटित होता है। तो केवल हमको अपने अंतःकरण में ऐसे चीज़ों के लिए विश्वास और श्रद्धा का के भाव उत्पन्न करने पड़ते हैं। तो दोस्तों, मूलतः प्रेम एक से किया जाता है और एकनिष्ठ प्रेम ही सुखदायक होता है। एकनिष्ठ प्रेम ही जीवन को स्फूर्त देने वाला होता है। प्रेम का यह भाव सहज हो प्राप्य नहीं है। वास्तविक प्रेम की प्राप्ति हमको बहुत ही कठिनता से प्राप्त होती है। इसके लिए पहले अपने ऊपर के सारे भार हमको उतारने पड़ेंगे। जो हमारे अंतःकरण में दुनियादारी, मोह माया, बंधन, लोभ मोह क्रोध अनेक प्रकार के भाव हैं, उनको हमेशा के लिए हमको तिलांजलि देनी पड़ेगी।
और भारमुक्त होकर जब मनुष्य अपने आप को तिरोहित कर देता है और परमात्मा की शरण में जाकर उसे समर्पण करता है, तभी परमात्मा की कृपा उसकी मन को प्रेम रस में भरपूर भर भर देती है। वास्तविक प्रेम उनके अंतःकरण में। जैसे हनुमान जी थे, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की प्रेम भक्ति पैदा हुई। अनेक प्रकार के ऋषि मुनि जो थे उनको परमात्मा का आशीर्वाद मिला। और अहिल्या जैसी नारी थी, उनको परमात्मा और जटायु थे और अनेक प्रकार के ऐसे सबरी थी जिसको जो प्रेम की भूखी थी और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का रामचंद्र ने उनके जूठे बेर तक खाई प्रेम के कारण। तो यह प्रेम रस की ही एकमात्र सूत्र है और प्रेम द्वारा ही परमात्मा को पाया जा सकता है। जब तक हमारे अंतःकरण में वास्तविक प्रेम नहीं होगा, परमात्मा की हमको प्राप्ति नहीं हो सकती। मैं भी बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर मैं इतना इतना परमात्मा के नज़दीक होता तो आज जीवन मेरा दूसरा होता। तो उसके लिए दोस्तों हमें बहुत ही साधना करनी पड़ती है, परमात्मा की वास्तविकता को जानना पड़ता है। बिरले लोग ही उसका भगवान की भक्ति की प्रेम रस का आनंद लेने में सक्षम होते हैं, उन्हीं को सिद्धि की प्राप्ति होती है। उसके लिए हम अपने को जितना समर्पित करें वह हमारे ऊपर है। तो दोस्तों यह प्रेम रस ही एकमात्र सूत्र है जो मनुष्य को परमात्मा के जोड़ने में सहायक होता है। और प्रेम विहीन जो मनुष्य होता है की स्थिति सुनसान घर के मेहमान जैसी होती है, जो न बोल पाता है, नया मेहमान आता है वो किसी से अपना संपर्क स्थापित करने में हिचकिचाता है। तो मेहमान के आगे हम अपने को तब तक प्रेम भाव नहीं व्यक्त कर सकते हैं जब तक वो अपनी उसको हम अंदर से न पहचानें। तो प्रेम विहीन मनुष्य की स्थिति सुनसान घर के मेहमान जैसी होती है। जिस घर में कोई घर वाला नहीं होता है और आतिथ्य सत्कार की अभिलाषा लेकर एक नए मेहमान को जस का तस वापस लौटना पड़ता है, वो आता है बिना भावों को व्यक्त किए, जितना अपने अंतःकरण की बातें व्यक्त किए वह चला जाता है। तो वह एक आ, जिस प्रकार होटल में हम रुकते हैं दोस्तों, हम एक दिन होटल में रुकते हैं, दूसरे दिन वहाँ से चले जाते हैं।
तो हमको वास्तविक प्रेम की अनुभूति नहीं होती है। ऐसे ही हम किसी परिवार में जाते हैं, अगर हम एक मेहमान बन के जाएंगे, प्रेम रस में अगर हम आपको अपने अंतर्भावों को वहाँ पर व्यक्त नहीं करेंगे तो हमारा प्रेम नहीं उमड़ेगा और वह वास्तविक मेहमान यानी जो मेहमान था वह जैसे का तैसा चला जाएगा। तो हम प्रेम के महत्व को पहचानने, जिस प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी चौदह साल के वनवास के दौरान अनेक प्रकार के प्राणियों से, अनेक प्रकार के लोगों से, अमीर गरीब किसी भावों से वंचित होकर के उन्होंने अपने भावों को संसार में व्यक्त किया। तो हम प्रेम के महत्व को पहचानना हमारे मनुष्य जीवन का सबसे बड़ा लक्ष्य है। प्रेम अनमोल है। संसार सारी वस्तुओं और इच्छाओं उसके साथ, उसके सामने, प्रेम के सामने सब तुच्छ है। वो हमको बिना प्रेम के जो है हम परमात्मा को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी आज के प्रसंग में आगे बोलते हैं, बरसा गत निर्मल ऋतु आई, सुदिनता सीता गए पाई। अब सीता की विरह की, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम का रामचंद्र जी का मूल श्रेय ध्येय यही था कि सीता की खोज करना। जैसे जैसे वो आगे जा रहे थे सीता की खोज करना, ऐसे मानवीय भावों को व्यक्त करना है कि कोई मनुष्य उनके उन उनको अवहेलना का पात्र न बनाए। तब वह कहते हैं, एक बार कैसों सुधि जानूं कालहूँ जीत निमिष महुआ। तब वह कहते हैं कि वर्षा बीत गई है और निर्मल शरद ऋतु आ गई है। शरद ऋतु का वर्णन ऊपर पूर्ण रूप से दोस्तों स्पष्ट तुलसीदास जी ने रामचंद्र के आदर्श से की है। और शरद ऋतु शरद ऋतु पा करके वैसा ही नष्ट हो गई जैसे मतलब सीता जी की कोई भी खबर अभी तक उनको प्राप्त नहीं हुई शरद ऋतु के आने पर भी। और कोई उनको तब वह कहते हैं कि एक बार कैसों सुधि जानूं, एक बार कैसे भी पता पाऊँ तो काल को भी जीत कर पल भर में जानकी को ले आऊँ। अगर काल भी अगर है तो काल को भी मैं जीतने का प्रयास करूँ। तो ऐसे भाव उनके अंतःकरण में व्यक्त हो रहे हैं, वो अपने मन में सोच रहे हैं ऐसे भावों को कि अगर एक बार अगर ऐसा वह इस प्रकार से दोस्तों तो तो वह कहते हैं वर्षा बीत गई है, निर्मल शरद ऋतु आ गई है और परंतु हेता सीता की कोई खबर अभी तक नहीं है। एक बार कैसे भी पता करूं कि काल को भी जीत कर मैं सीता जी को अगर एक बार मुझे ऐसा मौका मिल जाए, उनको बार बार याद सता रही है। कतहूँ रहूँ जो जीवित होई, तात जतन करी आन हूँ करी आनहु सोई, सुग्रीव सुधि मोरी बिसारी, पावा राजकोष। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी अपना गुफा के पास उन्होंने अपनी पर्णकुटी बना करके वहाँ पर रहते थे। तब जब कहते हैं कि सुग्रीव को उन्होंने अपने घर भेज दिया था, अपना राज दे दिया था और अंगद को जो है युवराज बना दिया था। कहीं भी रहे, कतहूँ रहूँ जो जीव जीवित सोई, यदि जीती होगी तो ये तात अपने लक्ष्मण जी से कहते हैं कि यत्न करके मैं उसे अवश्य लाऊंगा, कोई ना कोई प्रयास मैं ऐसा करूँगा कि उसको वापस मैं लाऊंगा, अपना प्रयास करूँगा। उनको उनकी याद आ रही है। सुग्रीव हूँ सुधि मोर बिसारी, सुग्रीव ने भी जो है इतना बड़ा काम करने पर, मित्रता करने पर मेरी सुधि उसने भी उस वो भी अब तब से मतलब लौट के नहीं आया। तो तब कहा है दोस्तों, स्वार्थ लायक करें सब प्रीति, सुर नर मुनि की यह सब यह यह सब रीति, स्वार्थ करें स्वार्थ लायक करें सब प्रीति। तब सुग्रीव पावा राज कोशपुर नारी, और इसीलिए सुग्रीव ने भी मेरी सुधि बुला दी है, क्योंकि उसको राजपद मिल गया है। जी सायक मारा में बाली तेई सरहतु गुण कही खाली। तब उनको थोड़ा आश्चर्य होता है कि दोस्तों अगर कोई आदमी हित किया होता है, अपनी भलाई किया रहता है, कहीं ना कहीं किसी की न किसी क्षण हमको उसको याद करना चाहिए। हमारा जीवन का मार्ग जो प्रदर्शित करता है, हमको जो राह दिखाता है, उसके राह को दिखाते हुए हम कहीं भी चले जाते हैं तो अवश्य अपने मित्र को याद करना चाहिए। यही भाव, यही प्रेरणा हमको मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के चरित्र से प्राप्त हो रही है। और रामचरितमानस को पढ़ने का सबसे बड़ा उद्देश्य यही है दोस्तों कि इसमें हर प्रकार के भावों का संचार है। तो जिस बाण से मैंने बाली को मारा था, जिस सहायक मारा मैं बाली, उसी बाण से कल उस मूल को भी मैं मार दूँ, ऐसा उनको गुस्सा आ रहा है कि इतना दिन बीत गए हैं तब भी उसने मेरी सुध नहीं ली। और शिव जी भी यहाँ पर कहते हैं, पार्वती से कहते हैं कि जास कृपा छूटे मद मोहा, हे उमा जिनकी कृपा से मद और मोह छूट जाते हैं और तुमको कहीं स्वप्न में भी क्रोध हो सकता है, यह तो लीला मात्र है, परमात्मा को कभी क्रोध नहीं आता है। लेकिन उन्होंने मानव जीवन को विनय न मानद जल जड़ो गई तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होत न। यहाँ पर दोस्तों प्रीति का वर्णन किया गया है। भय के बिना प्रीति नहीं होती है। भय भय का मतलब यह है कि कोई कार्य हम सिद्ध करना चाहते हैं, सीधे मुंह से घी नहीं निकलता है, कहते हैं सीधे अंगुली से घी नहीं निकलता है, जब उसको तिरछा करेंगे तब घी निकलेगा किसी भी बर्तन में से। इसी प्रकार हम अगर किसी को जब तक भय नहीं दिखाते हैं तो उसका रहस्य सामने नहीं आता है। तब समुद्र पार करते समय मर्यादा पुरुषोत्तम समुद्र पार कर सकते थे, वो अनंत अंतर्यामी थे, पुरुषोत्तम थे, पूरे पूरी सृष्टि के कर्ता धर्ता हर्ता थे, लेकिन उन्होंने मानव चिंतन को जगाने के लिए इस प्रकार के भाव व्यक्त किए। तो स्वप्न में भी क्रोध परमात्मा का दुरुपयोग करता है, उसका सदुपयोग नहीं करता है, तो इन भावों को पार्वती से शिव जी भी कहते हैं। जा नहीं या चरित मुनि ज्ञानी, जिन रघुवीर शरण रति मानी, लक्ष्मण क्रोधवंत प्रभु जाना, धनुष चढ़ाए गए कर्म। तब ज्ञानी मुनि जिन्होंने श्री रघुनाथ जी के चरणों में प्रीति मान ली है और जोड़ ली है, तो वही इस चरित्र को लीला, इस इस लीला के रहस्य को जान सकते हैं, जिनको परमात्मा के सानिध्य प्राप्त हो गया है। यानी लक्ष्मण ने जब प्रभु को क्रोधयुक्त जाना, धनुष चढ़ाए गई करवाना, तब उन्होंने धनुष चढ़ाकर बाण हाथ में लेकर वह चल दिए। लक्ष्मण शेषनाग के अवतारी थे, तुरंत उनको क्रोध आ जाता था और जब रामचंद्र जी इस प्रकार के भाव व्यक्त करते तो लक्ष्मण तुरंत खड़े हो जाते थे, क्योंकि वह उनके सानिध्य में रहते थे, उनके सेवक के रूप में रहते थे। तब अनुज ही समझावा रघुपति करुणा शिव, भय दिखाए ले आवहूँ तात सखा सुग्रीव। तब उनकी दया की सीमा रघुनाथ जी के छोटे भाई लक्ष्मण जी को समझाया। तब परमात्मा ने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने छोटे भाई से कहा कि हे तात, भय दिखाए ले आए हूँ तात सखा सुग्रीव। सखा सुग्रीव को केवल भय दिखला कर ले आओ, केवल उसको ये प्रकार का भय दिखाना है और उसे मारने की बात नहीं करनी है। परमा मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी किसी को भी, अगर किसी ने किसी की हानि नहीं की है तो उसको कभी नहीं मारते थे। हाँ, ये है कि सुग्रीव अपने शासन में ही व्यस्त हो गया था, परमात्मा का ध्यान से अलग हो गया था, जबकि वह तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की भक्ति के रूप में उन्होंने, लेकिन जब आदमी, इसीलिए कहा है सुर नर मुनि सब, सुर नर मुनि जो होते हैं सब स्वार्थ लाय करें सब रीति, यही रीति है, सुर नर मुनि सब ये है रीति, स्वार्थ लाय करहूँ रीति। तब यहाँ पवन सुत हृदय विचारा, राम राज सुग्रीव विचारा, निकट जाय चरण सिरनावा, चार विधि कही समझावा। और यहाँ किष्किंधा नगरी में पवन कुमार श्री राम जी ने विचार किया कि सुग्रीव ने श्री राम जी के कार्य को भुला दिया है और उन्होंने सुग्रीव के पास जाकर चरणों में सिर नवाया और साम दाम दंड भेद चारों प्रकार की नीति का कर उन्हें समझाया। तब हनुमान जी जो है रामचंद्र के परम भक्त थे और उनको शक्ति का रूप दिया था, शक्ति का स्वरूप दिया था। सुनि सुग्रीव परम भय माना, विषय मोर हरि लीन हूँ ज्ञाना, अब मारू शुद्ध समूहा पठाऊँ जहाँ बानर जुहा। तब हनुमान जी ने वचन सुनकर, हनुमान जी के इस प्रकार से साम दाम दंड भेद वाले वचन को सुनकर के सुग्रीव बहुत ही भयभीत हो गया और कहा कि विषयों ने मुझे माया मोह राजनीति और इस माया के चक्कर ने ज्ञान को मेरा हर लिया है, परमात्मा से मेरे को दूर कर लिया है, मैं विषय भोगों में लिप्त हो गया हूँ। अब मारुत सुदूत संवाद, तब हे पवन सो जहाँ तहाँ बानरों को दूत रहते हैं, यूथ रहते हैं, झुंड के झुंड जो बानर रहते हैं, पठियों जहाँ तहाँ बानर जो था वहाँ दूतों के समूह को भेजा। अब जो है सुग्रीव को होश आया कि मैं कहाँ हूँ, मेरी क्या गलती हो गई, अनेक प्रकार के भाव अपने अंतःकरण करने लगा। तो कहा हूँ पाक मऊ आवन सोई, मोरी मोरी करता गर्भ सोई होई, तब हनुमंत बुलाई दूता, सब कर करी सन्मान भक्ता। तब तब बहला दो की कहला दो की पखवाड़े के यानी पंद्रह दिनों के अंदर कोई न जो जो न आ जाएगा तो उसका मेरे हाथों वध हो जाएगा। सब बंदरों को अपने अपने दूतों को अपना अपना खबर लेके सब आएंगे। तब हनुमान जी ने दूतों को बुलाया और सबका बहुत सम्मान करके उनको कहा, भय और प्रीति नीति दिखाई, भय और प्रीति नीति दिखाई, चली सकल चरणी छिनाई। सबको भय प्रीति और नीति दिखलाओ, क्योंकि बिना भय प्रीति और नीति दिखा के संसार की रचना नहीं होती है। और चले सकल चरणी सिरनाई, तब सब बंदर चरणों में सिर नवाकर चले। सबने आज्ञा करके अपने अपने आराम कर रहे थे। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी ने जब उनको सतर्क किया, तब यही अवसर लक्ष्मणपुर आई। इसी अवसर पर लक्ष्मण नगर में आई, उस शहर में गए तो क्रोध देख जहाँ तहाँ कपिल आई, और उनका क्रोध देखकर बंदर यहाँ के वहाँ यत्र तत्र हो गए, यहाँ तहाँ चले गए, बिलख गए, सब इधर उधर चले गए। धनुष चढ़ा कहा तब जाल करो सारे, व्याकुल नगर देख तब आयु बाल कुमार। तब भगवान ने जो है जिस प्रकार से उनसे कहा था मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र की किसी को मारना नहीं है, केवल उनको भय दिखा करके आसक्त करना है। तब तदंतर लक्ष्मण जी ने धनुष चढ़ाकर कहा कि नगर को जलाकर अभी राख कर दूंगा, पूरा नगर ही मैं स्वाहा कर दूंगा। और तब यानी नगर भर को व्याकुल देखकर बाली पुत्र अंगद जो थे उनके पास आए। अंगद को जो है उनके पास आना पड़ा। चरण नाय शिर विनती कीनी, लक्ष्मण अंगद को जो है उन्होंने युवराज बनाया था। तब चरण नाय शिर विनती कीनी, अंगद को उनकी चरणों में सिर नवाकर विनती करनी, क्षमा याचना की उन्होंने मांगी भगवान, और उनकी जो गलती हुई है उसके लिए क्षमा मांगी। लक्ष्मण अभय बाँह दीनी, तब लक्ष्मण जी ने उनको अभय बाँह दी, भुजा उठाकर कहा कि डरो मत, किसी प्रकार का डरने की बात नहीं है। सुग्रीव ने क्रोधवंत लक्ष्मण मुनि का ना कह कपीस अति भय अकुलाना। सुग्रीव के अपने कानों से लक्ष्मण जी को क्रोधयुक्त सुनकर भय से अत्यंत व्याकुल होकर कहा, सुन हनुमंत संग ले तारा।
कर विनती समझाए कुमारा। हे हनुमान सुनो, तुम तारा को साथ लेकर ले जाकर विनती करके राजकुमार को समझाओ और समझा बुझाकर शांत करो, क्योंकि तारा सहित जाए हनुमान। हनुमान जी ने तारा सहित जाकर लक्ष्मण के चरणों की वंदना की और चरण बंदी प्रभु सुंदर बखाना, वंदना करके और प्रभु के सुंदर यश का बखान वर्णन करने लगे, उनका यशगान करने लगे। तो सुर नर मुनि की यह रीति यह रीति स्वारथ दी करें सब रीति। यही प्रसंग यहाँ पर आ रहा है दोस्तों। कर विनती कर विनती मंदिर ले आई, चरण पखारे पलंग बैठाई, तब कपि चरण श्रीनावा गही भुज लक्ष्मण कंठ लगावा। तब वे विनती करके उन्हें आ, महल में ले जाते हैं और चरणों को धोकर उन्हें पलंग पर बैठाया। तब बानरराज सुग्रीव उनके चरणों में सिर नवाया और लक्ष्मण को हाथ पकड़कर उनको गले में लगा दिया। तब लक्ष्मण ने फिर भी उनसे मतलब ऐसा करने पर भी लक्ष्मण जी ने उनको गले से लगाया, मर्यादा की रचना को पूर्ण किया। नाथ विषय सम मद मद कसु नाही, मुनि मद मोह कहूँ सन माही। सुग्रीव ने अपने वास्तविक भावों को प्रकट किया और कहा कि हे नाथ, विषय के समान और कोई मद इस संसार में नहीं। अगर हम इस संसार में, तुलसीदास ने इस प्रकार का वर्णन किया है दोस्तों, अगर हम इस संसार की माया मोह और विषयों में अनुरक्त हो जाते हैं तो हम अपने जीवन को सार्थक नहीं बना सकते, तो अपने फलों की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं। सच्चे जो फल हमको, जो वास्तविक फल हमको मिलते हैं, उसका प्रसाद हम नहीं करते। अगर हम हमेशा माया मोह के बंधन में बैठे रहते हैं, नाथ विषय सम मद कसु नाही, आ, आ यह मुनि और आ, मुनि मद मोह करहि छल माही, यानी मुनियों के मन में भी क्षण मात्र में अगर मोह उत्पन्न होता था, जिस प्रकार नारद जी के मन में मोह उत्पन्न हुआ तो उनकी क्या दशा हुई, अंत में वह मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र ने उनको किस प्रकार से क्षमा दान दिया। तब सुनत विनीत वचन सुख पावा, फिर मैं तो विषयी जीव की विषयी जीवी जो सांसारिक मोह माया में मैं जी रहा हूँ। और सुग्रीव ने तब लक्ष्मण ने ही बहुविधि समझाया। सुग्रीव के इस प्रकार की विनय युक्त बातों को, वचनों को सुनकर लक्ष्मण जी ने सुख पाया और उनको बहुत प्रकार से समझाया। तब ज्ञान की सीख जो है लक्ष्मण जी ने सुग्रीव जी को दी कि माया मोह जो है संसार में अगर हम गृहस्थाश्रम में रहते हैं, हमको अनेक प्रकार की माया मोह के बंधनों में आते हैं, हम दुनिया की रचना को भूल जाते हैं। हमको क्या करना है, अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने में हम विस्मित हो जाते हैं, उसको भूल जाते हैं, अपने में ही मस्त हो जाते हैं। तो दोस्तों, जीवन की वास्तविक सफलता को प्राप्त करने के लिए, भगवान के वास्तविक भक्ति को और स्नेह को प्राप्त करने के लिए हमको आप भव बंधन के जो बंधन होते हैं, माया, मोह, लोभ, क्रोध, मोह, इन बंधनों को त्याग करके परमात्मा की शरण में जा करके वास्तविक सफलता की प्राप्ति करनी चाहिए। हरे चले सुग्रीव तब अंगदादि कवि साथ रामानुज आगे करी आए जहाँ रघुनाथ। तब ऐसा करने पर जब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम ने कहा कि बिना भय दिखा के प्रीति नहीं होगी, तब अंगद आदि बानरों ने साथ लेकर श्री राम जी के छोटे भाई लक्ष्मण को आगे करके, अर्थात उनके पीछे पीछे सुग्रीव हर्षित होकर चले और वहाँ रघुनाथ जी थे। तब रघुनाथ जी की कृपा उन्हें प्राप्त की। सभी बंदरों को जो है उन्होंने सीता की खोज में लगाया था। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी जब विचार कर रहे हैं, उन्हें यही देखा कि सुग्रीव कब तक मतलब शुद्ध नहीं लेता है। मैंने इसको सब कुछ दिया, राज दिलाया, सब कुछ कराया, लेकिन जब इंसान जो है माया मोह के बंधनों में मुक्त हो जाता है, उसमें लिप्त हो जाता है, लोभ, क्रोध, मोह और सांसारिक माया मोह में वह लिप्त हो जाता है, तो वह दुनियादारी सब भूल जाता है, वास्तविकता भूल जाती है, वास्तविक फलों की प्राप्ति वह नहीं कर पाता है। यही यही प्रेरणा हमको रामचरित मानस के, रामचरित के आदर्शों से और मर्यादा की नीति के अनुसार फिर भी उन्होंने सुग्रीव को क्षमादान दिया और उनके कार्यों में वह जुड़ गए। तब सुग्रीव ने कहा कि मैं सांसारिक मोह माया में फंस जाने के कारण आपकी सुधि मैंने भूल गया था, उसके लिए मैं क्षमा माँगता हूँ। तो भगवान जो शरण में आते हैं, जो क्षमादान मांगते हैं, उनको हमेशा भक्तों की सेवा करते हैं। तब लक्ष्मण ने उनको अपने अपने हृदय से लगाया और उनको आगे के मार्ग प्रशस्त करने का ये भाव व्यक्त की। ये सब शिवजी पार्वती से कहते हैं कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान जी सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन वह उनकी लीला का प्रसंग है। वह इस संसार में अनेक प्रकार की लीलाओं के भावों को प्रकट करके मानव जीवन की चेतना को अग्रसित करते हैं और हमारे अंतःकरण में परमात्मा का ध्यान किस प्रकार से हम सब कुछ छोड़ करके परमात्मा में व्यस्त रहें, परमात्मा की भक्ति को सोचें, लोक कल्याण के कार्य करें और स्वयं को और अपने परिवार को, अपने समाज को, अपने देश को और अपने भगवान की भक्ति तभी हमें प्राप्त होती है जब हम लोक कल्याण में अपने भावों को लगाते हैं। उसी से हमारे जीवन में फलदायी फलों की, अच्छे फलों की प्राप्ति होती है। सबके मंग, सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ दोस्तों आज के प्रसंग में आ, आ, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने सुग्रीव को सतर्क करके और उनको आगे का रास्ता प्रशस्त कराया। सब लोग खुश रहें, प्रसन्न।